अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कुछ जरूरी इंपॉर्टेंट अपडेट बताएंगे जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना चाहिए। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ही मैं आपको बता दें कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि अभी-अभी एक आदमी ने काफ़ी ज़्यादा बुरा काम किया है, इसके बारे में अपडेट करेंगे। मतलब अजनबी है लेकिन इस तरह का काम कर चुका है, अब इसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। पकड़ने के बाद बुरा सलूक भी किया जा सकता है और भी एक तरह से बुरा गंभीर उसके ऊपर अपराध लग सकता है। तो इसके बारे में डिटेल बताएंगे और रिलेटेड जानकारी भी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, अभी अभी जो अपडेट अजनबियों को लेकर दी गई है उसमें अजनबी ने काफ़ी ज़्यादा एक तरह से गलत काम किया है। मतलब एक फ़िलिस्तीन निवेशक सहित तीन और लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तीन और जो हैं वो बांग्लादेशी विदेशी नागरिक हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और उन्होंने स्वीकार भी किया है। बांग्लादेश में सऊदी दूतावास के दो वरिष्ठ अधिकारी की मदद से वीजा की ये लोग डील करते थे। घरों की तलाशी ली गई है। कुल 20 मिलियन से अधिक रियाल नगद, सोने के बिस्कुट और मूल्यवान वाहन भी जब्त किए गए हैं। हम आपको बता दें कि पांच और बांग्लादेशी श्रमिक को गिरफ्तार किया गया है जो वीजा की बिक्री की सुविधा प्रदान करते थे। दोस्तों, अभी जो बांग्लादेश में दो वरिष्ठ राजनयिक हैं उनके लिए जांच किया जा रहा है और सऊदी के भ्रष्टाचार रोधी एजेंसी की तरफ से अपडेट किया गया है कि आंतरिक मंत्रालय से जुड़े दो व्यक्तियों को भी गिरफ्तार किया गया है जिन्होंने एक विदेशी को 23 मिलियन रियाल के भुगतान की घोषणा पर हस्ताक्षर के लिए मजबूर किया था। मतलब साठ हजार रियाल की रिश्वत ली थी जो सऊदी अरब के अंदर इस तरह से हुआ है। तो अभी व्यक्तियों की जांच के बाद ये पता चला है कि एक बहुत बड़ा इनका समूह है जो बांग्लादेशी श्रमिक के लिए वीजा का कारोबार करता है। दोस्तों, अभी एजेंसी ने वाणिज्य दूतावास मामलों के प्रमुख और पूर्व उप राजदूत अब्दुल्ला फलह मुजाही अल सामरी और वाणिज्य दूतावास मामलों के उप प्रमुख खालिद नासिर अयाज अल कहतानी को तलब किया गया है और गिरफ्तार भी कर लिया गया है। हम आपको बता दें कि अभी जांच के दौरान पाया गया है कि जो राजनयिक हैं वो रिश्वत के रूप में टोटल चौवन मिलियन रियाल प्राप्त किए हैं। राजनयिक कर्मचारी ने यह भी स्वीकार किया कि वीजा के संचालन के माध्यम से कभी-कभी सऊदी अरब में रहने वाले किसी तीसरे व्यक्ति द्वारा भी जो पैसा है वो विदेश को भेजा जाता था। आगे भी अपडेट किया गया है कि कोई भी व्यक्ति जो पद या निजी इस्तेमाल करेगा, मतलब कोई भी सऊदी सरकार के खिलाफ कुछ भी, चाहे वो राष्ट्रीयता को लेकर है वो, चाहे वो कोई भी धन नुकसान को लेकर है, अगर कोई भी इस तरह की गलती करता है तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अगर कोई भी पैसा भेजता है कि हमारा पैसा आप अपनी आईडी पर हमारे देश या हमारे घर भेज दीजिए, तो इस तरह की गलती आपको नहीं करना है, क्योंकि अभी आप देख चुके हैं वीडियो में किस तरह से बताया गया है।